हेलो फ्रेंड्स, मैं आज इस वीडियो में महिला पर्यवेक्षक में योजना का Part2 लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आपको स्वास्थ्य विभाग की योजनाओं के बारे में बताऊंगी। इसके पहले मैंने आपके साथ योजना का पार्ट वन शेयर किया था। यदि आपने वह नहीं देखा है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट महिला पर्यवेक्षक में जाकर आप आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं Part2. इसमें फर्स्ट है राष्ट्रीय आरोग्य निधि। इसकी शुरुआत उन्नीस में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण द्वारा की गई थी। इसका उद्देश्य है गरीबी रेखा से नीचे रह रहे लोगों की सहायता करना जो अत्यधिक गंभीर रोगों से ग्रस्त हैं। दूसरी योजना है राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2002। इसका उद्देश्य था इस नीति के तहत गरीबी एवं वंचित वर्ग के लोगों के व्यक्तिगत स्वास्थ्य में सुधार करना, पीने के लिए स्वच्छ पानी उपलब्ध कराना, खाद्य पदार्थ तक पहुंच सुनिश्चित करना आदि का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2002 में निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए वर्ष 2012 तक कुल जीडीपी का 3% भाग स्वास्थ्य पर खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है। दूसरी योजना है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन योजना NRHM national rural health mission. इसकी शुरुआत 12 अप्रैल 2005 को हुई थी। इसका उद्देश्य था ग्रामीण क्षेत्र के गरीबों को गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा मुहैया कराना एवं प्राथमिक स्वास्थ्य पर ध्यान केंद्रित करना। इसके कुछ मुख्य उद्देश्य थे। इसमें पहला है राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2002 के लक्ष्यों को प्राप्त करना। दूसरा है राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2002 के लक्ष्यों को प्राप्त करना। तीसरा है शिशु मृत्यु दर को 1000 में 30 जीवित जन्म के नीचे लाना। चौथा है मातृत्व मृत्यु दर को वर्ष 1 लाख में 100 जीवित जन्म से नीचे लाना। पांचवा है कुल प्रजनन दर को 2012 तक दो बच्चे प्रति महिला के स्तर पर लाना। अब हम देखेंगे आशा कार्यकर्ता क्या होता है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत कार्यकर्ता को कहा जाता है आशा कार्यकर्ता। एनआरएचएम के अंतर्गत प्रत्येक गांव को एक प्रशिक्षित सामुदायिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता को उपलब्ध कराने का प्रावधान रखा गया है। आशा कार्यकर्ता की योग्यता होती है कि वह उसी गांव की महिला होनी चाहिए तथा आठवीं तक शिक्षित होना चाहिए। अब नेक्स्ट योजना है प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना PMSSY। इसकी शुरुआत मार्च 2006 में हुई थी। इसका उद्देश्य था स्वास्थ्य सुविधाओं में क्षेत्रीय असंतुलन को दूर करने तथा उच्च स्तरीय मेडिकल शिक्षा उपलब्ध कराना। इस योजना में दो मुख्य घटक थे। पहला है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, जिसे एम्स कहते हैं, की तर्ज पर अन्य राज्यों में छह संस्थान स्थापित करना, जिसमें शामिल है पटना जो बिहार में है, भोपाल जो मध्य प्रदेश में है, भुवनेश्वर उड़ीसा में है, जोधपुर राजस्थान में है, रायपुर छत्तीसगढ़ में है और ऋषिकेश उत्तराखंड में है। इसमें 10 राज्यों में स्थित 13 सरकारी मेडिकल कॉलेजों का उन्नयन करना था।
अब नेक्स्ट योजना है राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना एन एच I Y. इसकी शुरुआत 1 अक्टूबर 2007 को हुई थी। इसका उद्देश्य था असंगठित क्षेत्र के गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले कामगार एवं उनके परिवार के सदस्यों की स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराना। इस नियम के अंतर्गत कुछ पॉइंट्स थे। पहला है बीमाधारी को नकदी रहित लेन देन के लिए एक स्मार्ट कार्ड जारी करना। इसमें प्रति परिवार को प्रतिवर्ष तीस हजार तक की चिकित्सा सहायता प्रदान की जा सकती है। नेक्स्ट है, इस योजना का 75 प्रतिशत अंश केंद्र द्वारा तथा 25 प्रतिशत अंशदान राज्य द्वारा किए जाने का प्रावधान रखा गया है। अब नेक्स्ट योजना है नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम। इसकी शुरुआत 20 अक्टूबर 2009 को हुई थी। इसका उद्देश्य था नवजात शिशुओं की देखभाल एवं शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के लिए किया गया है। इसका लक्ष्य है वर्ष 2012 तक शिशु मृत्यु दर को 1000 में 55 से तथा घटाकर 1000 में 30 तक करना है। नेक्स्ट योजना है N P C D C S. ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के तहत इसकी पहल की गई थी। यह कैंसर, मधुमेह, हृदय रोग और स्ट्रोक नियंत्रण के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम से संबंधित था। यह प्रमुख गैर संचार रोगों पर रोकथाम करने के लिए और भारी नुकसान को कम करने के लिए क्रियान्वित किया गया था। नेक्स्ट योजना है राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन एन यू एच एम. इसकी शुरुआत बारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी। इसका उद्देश्य था प्रत्येक 50 से साठ हजार जनसंख्या पर एक शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र होना। इसमें बड़े शहरों में पाँच से छह शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर एक सामुदायिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र होना चाहिए। अगला है प्रत्येक दस हजार जनसंख्या के लिए एक प्रसूति सहायिका होना चाहिए। अगला है प्रत्येक 200 से 500 परिवार के लिए एक आशा कार्यकर्ता होना। अगला है केंद्र और राज्य का वित्तीय भागीदार पैटर्न पचहत्तर अनुपात पच्चीस के अनुपात में निश्चित किया गया है। इसमें जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के लिए नब्बे अनुपात दस में सुनिश्चित किया गया है। अगली योजना है व्यापक रोग प्रतिरक्षण कार्यक्रम। इसकी शुरुआत 1978 में हुई थी। इसका उद्देश्य था बच्चों को घातक रोगों से बचाना। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करें और इसी टाइप के वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.